नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल में। और आप लोगों को बता दूं कि Navy Tradesman की तरफ से आप लोगों की तरफ जो इन्फॉर्मेशन आ रही है वो बिल्कुल सही है। मैंने भी अपनी साइट से नोटिफिकेशन को वेरीफाई कर लिया है। जो मुंबई के बच्चे थे परेशान हो रहे थे, उनके लिए खुशखबरी आ चुकी है। देखो भाई, मुंबई वाले बच्चों को एक एडवांटेज मिला है, तो आप लोगों को बोलूँगा कि उस एडवांटेज का आप लोग बेनिफिट ज़रूर उठाना। यहाँ पर आप लोगों को पता है कोविड की वजह से मुंबई के एग्ज़ाम्स जो है पोस्टपोन कर दिए गए थे। अब उसके बाद बच्चे बोलने लग गए कि सर इसकी डेट कब आएगी, तो इसकी डेट भी आ चुकी है। मैं आपको प्रॉपर नोटिफिकेशन दिखाने की यहाँ पर पूरी कोशिश करूँगा, कोशिश क्या दिखाई दूंगा। यहाँ पर आप लोग का जो लेटेस्ट नोटिस है वो इसी के बारे में है। उसके बाद दो नोटिस और हैं, इसे छोड़ देना। ये वाले में भी जो है कोविड से रिलेटेड कुछ दे रखा है, लेकिन मेन जो है वो हमारे लिए यही है, ठीक है। उसके बाद मैंने डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को कुछ Navy Tradesman से रिलेटेड Study Material दे रखा है, प्लीज़ उस पर फोकस करके उसे ले लेना, ताकि आप लोगों को जो है पढ़ाई में थोड़ी मदद मिल जाए। मॉक टेस्ट जो 45 वाले दे रखे हैं, और वहाँ पर एक नंबर भी दिया होगा, अगर कोई दिक्कत होती है मुझे डायरेक्टली फ़ोन कर लेना। यहाँ पर आप लोगों को बता दूँ कि ये जो है इन्होंने सब कुछ दे रखा है। तो इसमें जो है इन्होंने बोला है refer to the notification regarding recruitment of tradesman mate in Indian Navy published in employment news dated this और दिस। यहाँ पर ये बोले examination of Mumbai centre which was postponed due to surge in COVID nineteen cases will be held in Mumbai, Pune और नागपुर। तो तीन एरियाज इन्होंने रखे हुए हैं। Various timelines are as stated. तो ये बोल रहे हैं कि download of admit card from the recruitment website having examination city details. जैसा आप लोगों के लिए पहले एडमिट कार्ड आ रहे थे उसी तरीके से इस टाइम भी एडमिट कार्ड आप लोगों के निकल रहे हैं, लेकिन एरिया एक ही एरिया के, क्योंकि बाकी के एग्जाम जो है हो चुके हैं। उसके बाद ये बोला इन्होंने कि download of admit card from the recruitment website having बहत्तर घंटे पहले। तो यहाँ पर पाँच तारीख को पहले आपकी जो है एरिया की डिटेल, सिटी डिटेल्स दिखाई देगी। बहत्तर घंटे पहले एग्जाम से, यानी दो या तीन दिन पहले आप लोग का जो एडमिट कार्ड है वो डाउनलोड हो जाएंगे, जैसे पहले हुए थे, नए वाले आपकी बार होंगे। उसके बाद आप लोगों का ग्यारह तारीख को एग्जाम हो जाएगा। तो बहुत अच्छी बात है यार कि ये जो Navy Tradesman है बहुत जल्दी इन्होंने जो है प्रोसेस को कंप्लीट किया है अपनी साइड से, तो मुझे तो बहुत अच्छा लगा। बाकी मैं यही बोलूँगा कि कीप इन टच, चैनल को सब्सक्राइब करके रखो, क्योंकि बहुत सारी अपडेट्स Navy Tradesman से रिलेटेड आने वाली है। और हमारा जो दूसरा चैनल है Gaurav जंक्शन, उसका लिंक भी मैं आपको दे ही दूंगा, या फिर डायरेक्टली गूगल पे जाके आप सर्च कर लेना, या आप जो है यूट्यूब पे जाके सर्च कर लेना, आपको मिल जाएगा। बाकी कोई समस्या आती है उसके लिए हम बैठे ही हुए हैं, कमेंट मेंशन करो, जो जो समस्या है उसके बारे में बताऊंगा। और अभी और भी चीज़ें हैं, एक आप लोगों के लिए मैंने आरटीआई भी डाल रखा है, चार क्वेश्चन उसमें पूछे हैं, उसका जवाब जैसे ही आता है उसकी भी आप लोगों को इन्फॉर्मेशन दे दूंगा। और इस ऑफिशियल साइट का लिंक मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, ताकि और भी जो नोटिस हैं वो आते हैं तो आपको डायरेक्ट लिंक मिल जाए, ठीक है। तो पहला वाला आप लोग देख लेना निकाल के, बाकी जो आता है आप लोग को यहाँ से मिल जाएगा, या फिर मेरी नज़र अगर पड़ती है तो वो भी आपको दे दूंगा। जल्द से जल्द आरटीआई का रिप्लाई मेरे पास आता है बताता हूँ, क्योंकि सब कुछ रिजल्ट से रिलेटेड या फिर जो है अन्य जो चीज़ें होती है वो मैंने पूछ रखी है चार पांच क्वेश्चंस, तो उसका जवाब आपको दूंगा। बाकी धन्यवाद। आशा करता हूँ कि Navy Tradesman का जो मुंबई वाले बच्चे एग्ज़ाम देने जाएंगे उनको क्लैरिफिकेशन होगी किस तरीके का एग्ज़ाम बच्चों का है, तो उससे एक आइडिया आप लोगों को मिल जाएगा। धन्यवाद।